Hello friends, मैं Dr. Shweta Joshi, आपका मेरे चैनल Dr. JOSHI HOMOEOPATHY में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे एग्ज़ाम के कारण होने वाले डर के बारे में और जानेंगे इसके लिए बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन। तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा, इसे लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, अभी कई बच्चों के एग्ज़ाम स्टार्ट हो गए हैं या कई बच्चों के एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाले हैं। ये टाइम जो है वो बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा मेंटल प्रेशर का टाइम होता है। उन्हें कई सारी थिंकिंग आने लगती है कि हमारा एग्ज़ाम कैसा होगा, हमारे एग्ज़ाम में जो क्वेश्चन पेपर है वो कैसा आएगा, जो क्वेश्चंस है वो हमसे सॉल्व होंगे या नहीं होंगे। इस तरह से कई सारे विचार जो हैं वो बच्चों के दिमाग में घूमते रहते हैं और इस वजह से जो एंग्जाइटी या जो डर डेवलप होता है उसे हम एग्ज़ामिनेशन phobia कहते हैं। इस एग्ज़ामिनेशन phobia के कारण उन्हें कई सारे सिम्टम्स आना शुरू हो जाते हैं। सिम्टम्स की अगर हम बात करें तो उन्हें दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। एक है मेंटल सिम्टम। मेंटल सिम्टम्स में जैसे जो स्टूडेंट है उन्हें बहुत ज़्यादा डर लगता है कि एग्ज़ाम का पेपर कैसा आएगा, मैं पूरी तरह से उसके लिए प्रिपेयर हूँ या ना हूँ। उसकी वजह से उन्हें बहुत ज़्यादा घबराहट होने लगती है, बहुत ज़्यादा बेचैनी होने लगती है, जो कि एंग्जाइटी का फॉर्म ले लेती है। इसके अलावा बहुत ज़्यादा टेंशन होता है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस होता है, वो किसी भी काम को करने का जो डिसीज़न है उस डिसीज़न को लेने में असमर्थ होते हैं। तो इस तरह से ये मेंटल सिम्टम्स जो है वो डेवलप हो जाते हैं। फिजिकल सिम्टम्स की अगर हम बात करें तो जो स्टूडेंट हैं उन्हें स्लीपलेसनेस की प्रॉब्लम होती है, रात में ठीक से नींद नहीं आती। इसके अलावा लॉस ऑफ एपेटाइट होता है, उन्हें भूख ठीक से नहीं लगती, कुछ भी खाने का मन नहीं होता। इसके अलावा हेडेक की प्रॉब्लम भी डेवलप हो जाती है। तो इस तरह से कुछ मेंटल और कुछ फिजिकल सिम्टम्स जो है वो स्टूडेंट्स में डेवलप होने लगते हैं। अब हम बात करते हैं कि इसके कारण क्या-क्या होते हैं। तो दोस्तों, अक्सर जो है स्टूडेंट्स के ऊपर अपने सराउंडिंग्स का बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है, उनके पेरेंट्स का प्रेशर होता है कि आप अगर अच्छे से नहीं पढ़ेंगे तो अच्छे से नंबर नहीं आएँगे और बड़े होके कैसे कुछ अच्छा बन पाएँगे। तो इस तरह के प्रेशर के कारण जो है वो उन्हें बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी होती है। सेकेंड रीज़न अगर हम देखें तो उन्हें ये लगता है कि टाइम पे हमारा जो सिलेबस है, जो हमने पढ़ा है, जो सिलेबस हमें आना है वो कंप्लीट हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। इस वजह से उन्हें ये भी टेंशन बना हुआ रहता है। तो ये कुछ कारण हैं जो उनकी एंग्जाइटी के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। अब हम बात करते हैं होम्योपैथिक मेडिसिन्स की। तो दोस्तों, होम्योपैथी में कुछ बहुत अच्छी मेडिसिन है जिनको लेकर के आप अपने इस एग्जामिनेशन phobia को पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। तो उसमें सबसे पहले मेडिसिन आती है जेल्सीमियम। दोस्तों, जेल्सीमियम जो है वो एग्जामिनेशन phobia के लिए एक बहुत अच्छी मेडिसिन है। अगर आप ये देख रहे हैं कि एग्ज़ाम के टेंशन के कारण आपको बहुत ज़्यादा रेस्टलेसनेस हो गई है, इसके अलावा आपके सिर में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, समटाइम्स जो स्टूडेंट हैं उन्हें डायरिया की कंप्लेंट भी हो जाती है, मतलब उन्हें लूज मोशंस भी स्टार्ट हो जाते हैं। तो अगर ये कंप्लेंट्स देखने के लिए मिल रही हैं तो जेल्सीमियम आपके लिए एक बहुत अच्छी मेडिसिन है।
थर्टी पोटेंसी में दो दो बूंदें दिन में दो बार लेकर के आप इसको यूज़ कर सकते हैं। जेल्सीमियम सिर्फ एग्ज़ाम ही नहीं बल्कि अगर आप कोई स्टेज परफॉर्मेंस करने के लिए जा रहे हैं या कहीं स्पीच देने के लिए जा रहे हैं और उस समय आपको बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी हो रही है तो उस टाइम भी जेल्सीमियम मेडिसिन जो है वो बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। तो आप इसको एग्ज़ाम स्टार्ट होने के एक दिन पहले से ही स्टार्ट कर सकते हैं और जब तक आपके एग्ज़ाम चलते हैं तब तक आप इसको थर्टी पोटेंसी में दो दो बूंदें दिन में दो बार ले सकते हैं। नेक्स्ट जो मेडिसिन आती है वो है ARGENTUM NITRICUM। दोस्तों अगर आपको एग्ज़ाम के कारण जो एंग्जाइटी हो रही है उसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा इनसिक्योरिटी की फीलिंग कर रहे हैं, मतलब आपने सब कुछ पढ़ लिया है, सारा सिलेबस आपने कंप्लीट कर लिया है, लेकिन फिर भी आपके मन में कहीं ना कहीं ये ख्याल आ रहे हैं कि जो क्वेश्चंस आएंगे वो मैं अच्छे से सॉल्व कर पाऊँगा या नहीं कर पाऊँगा, उस चीज़ के लिए आप श्योर नहीं हैं। अगर इस तरह के विचार आ रहे हैं तो ARGENTUM NITRICUM आपके लिए एक बहुत अच्छी मेडिसिन है। इस टाइम पे जो स्टूडेंट है उन्हें एंग्जाइटी के कारण उनकी बॉडी जो है बहुत ज़्यादा हॉट फील होती है, उनका जो शरीर है वो बहुत ज़्यादा गर्म फील होता है और इस समय उनको मीठा खाने की क्रेविंग बहुत ज़्यादा होती है। तो अगर ये सारे सिम्टम्स देखने के लिए मिल रहे हैं तो ARGENTUM NITRICUM आपके लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है। थर्टी पोटेंसी में दो दो बूंदें दिन में दो बार लेकर के आप इसको यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट जो मेडिसिन आती है वो है KALI PHOS। दोस्तों अगर आपको एग्ज़ाम का जो डर है उसकी वजह से नींद नहीं आ रही है, स्लीपलेसनेस की प्रॉब्लम हो रही है, इसके अलावा मूड स्विंग्स हो रहे हैं, आपका जो दिमाग है वो स्थिर नहीं रह पा रहा है, किसी भी चीज़ में स्थिरता नहीं है, तो उस कंडीशन के लिए KALI PHOS जो है वो आपके लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है। इसको सिक्स एक्स पोटेंसी में आप यूज़ कर सकते हैं। इसकी छः छः टैबलेट सुबह शाम दो बार आप लेकर के यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट जो मेडिसिन आती है वो है AETHUSA। दोस्तों अगर आप ये देख रहे हैं कि जो स्टूडेंट है वो बहुत ज़्यादा रेस्टलेस है, इसके अलावा जो स्टूडेंट है उसे कंसंट्रेट करने में बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी हो रही है, वो अपनी पढ़ाई पे कंसंट्रेट नहीं कर पा रहा है। इसके अलावा अगर उसने पढ़ाई कर भी ली है तो भी वो उसके लिए कॉन्फिडेंट नहीं है कि ये चीज़ जो है वो मुझे याद रहेगी या नहीं रहेगी। तो ऐसी अगर कंडीशन है तो AETHUSA आपके लिए एक बहुत अच्छी मेडिसिन है। इसमें जो स्टूडेंट है उन्हें बहुत ज़्यादा टायर्डनेस रहती है, मतलब बहुत ज़्यादा थोड़ा सा भी अगर पढ़ते हैं तो वो बहुत जल्दी थक जाते हैं। तो अगर ये सिम्टम्स देखने के लिए मिल रहे हैं तो AETHUSA आपके लिए एक बहुत अच्छी मेडिसिन है। थर्टी पोटेंसी में दो दो बूंदें दिन में दो बार लेकर के आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तो थी कुछ HOMEOPATHIC MEDICINES जिनको लेकर के आप अपने एग्ज़ाम के कारण होने वाली एंग्जाइटी और डर को पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। इसके अलावा आपको कुछ बातों का भी ध्यान रखना है, जैसे आपको अपना खाना, अपनी डाइट जो है वो प्रॉपर रखना है, टाइम से खाना है। इसके अलावा जो आपका रूटीन है, टाइम से सोना, टाइम से उठना, इस रूटीन को अच्छे तरह से मेंटेन करके रखना है। सारा दिन पढ़ने के बजाय अगर आप जो पढ़ाई का टाइम है उसके बीच में थोड़ा-थोड़ा ब्रेक लेंगे तो उससे जो है वो आपका माइंड फ्रेश होगा और आपको अगली चीज़ याद करने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। पेरेंट्स से मेरी रिक्वेस्ट है कि बच्चों पे बहुत ज़्यादा प्रेशर ना डालें, वो अपनी तरफ से पूरी मेहनत करेंगे कि आपको अच्छा रिज़ल्ट दें। तो मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि बहुत ज़्यादा उन्हें फोर्स ना करें पढ़ने के लिए। तो इस तरह से कुछ HOMEOPATHIC MEDICINES लेकर के प्लस प्रिकॉशन रख कर के आप अपने एग्ज़ाम की एंग्जाइटी को पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। साथ ही साथ बेल बटन को भी दबाइए ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशंस टाइम से मिलते रहें। इसके अलावा सारे स्टूडेंट्स को Dr. JOSHI HOMOEOPATHIC CLINIC की तरफ से ऑल द बेस्ट। आप अपना एग्ज़ाम अच्छे से दीजिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।